को अब दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वादा हूं दस फीट भाई 9 के वाल में कितने रुपए का वालपेपर लगेगा इस वीडियो को लास तक देखेगा और हाँ अगर आपको कुछ भी पूछना है कुछ भी जाना है तो नीचे में हमारा वाड्सअप नंबर है सब्सक्राइब करें इन्टेट जिगत चैनल को और पासी इस बेल आइकन को दबाईए और देखिए लेटेस्ट डिजाइन वीडियो सबसे पहले सबसे पहले ऐगर मैं आपकू बताऊं कि 10 Steady आपको अराम से आप समझ पाऊगे क्लकुलेसर निकाल पाऊगे की आपके wall में कितना पैसा लगेगा तो अगर सबसे पहले मैं आपको बताऊं अगर आपका wall सबसे पहले आपको देखना है कि wall की चोड़ाई कितनी है जिस वाल में आप लगाओगे इस वाल की चुड़ाई कितनी है मान लो यह वाल मेरा 10 फिट की चुड़ाई है और यह हाइट यह हाइट आपको देखना है कि कितना है तो हम यहाँ पे आपको 10 इन्टू 9 स्कुआर फिट मान लो आपका 10 बहें 9 का आपका रूम का साइज है एक एक रूम ३ाइक सइज आता है जो कभर जो वालकेपल कवर करता है वह 25 फिट को कभरता है एक रूम तो अब यहाँ पर हमारा 50 स्कुड़ मेरत मेरे लगेगा आप तो मेरे को क्चावार लेना पड़ेगा मतलब 50 2 दो, 100 square feet मेरे पास, wallpaper आजाएगा, ready, 100 square feet की आपको पास wallpaper आ गया, अब आपका जो wallpaper का price होगा, वो आपको देखना है, कि आपका budget कितना है, लेकिन मैं आपको suggest करूँगा, कि wall paper का quality आप ऐसा लगा, कि minimum, पस्क्यास तब गउन, खीके कियोंकि आप अपना घर मणा रहे वालपेपर एगर आप लगा रहे हो तो आपका सौक है कि अच्छा घर देखे तभी तो आप बएक है नहीं तो नॉर्मल आप ऐसे पेंट तो क्यों आप कम कीमत की वालपेपर को आप लगाना चाहिए न तो मैं प्राइस है 60 रूपीस पर स्कॉार फिट का वाल पेपर तो हमारा हो गया हंडेट इन्टू 60 तो यहां पर हमारा हो गया 6000 एक वाल का प्राइस अब कभी-कभी यह जो प्राइस मैंने आपको बताया 6000 रुप्या एक वाल के लिए अब कोई-कोई इसमें जो आपका प्राइस है एक रॉल का इंस्टूलेशन का कोई 500 लेता है कोई 800 लेता है कोई 1000 लेता है कोई 300 रुप्या लेता है तो यह डिपेंड करता है कभी-कभी आपको जो कंपनी वाल प्राइस में ही आपको इंस्टूलेशन करा देता है और कभी- प्रण लोग कि हम अलग से भी अगर 500 भी पकड़े तो दो रोल का मेरे को 1000 देना पड़ेगा तो मेरा 7000 फोर वन वाल मेरा एक वाल में 7000 रुपय का खर्च आता है अब इसको मैं आपको बताता हूं इसको आपको कहा लगाना चाहिए किस वाल में लगाना चाहिए देखिए कभी भी डह कुआ में नहीं एकदम ही नहीं कि अगरा या सोच रहों पप्ड़ी उंकर रहे तो उस वाल में लगाएं वर अजया पानी की वेल्कुली नहीं थिर आपके घर कम नहीं एक तो नुड़ों यह साप नहीं होता है चाए कोई कंपनीवाला बोलते हैं यह साप बिलकुल ही नहीं होगा अगर आपके गर में डौगीज है अगर उन्हाफु नाकुर मार दिया तो मानलो लिए मृष्फी तो dh via यह खुआ इस चीज़ आ पको बचना वाल पेपर में यहр्ञाट ए तो दोस्तो में उमिद करता ही यह पने आपको आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगाए तो प्लीज वीडियों को लाइक कीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा जय जय भालब घर में लगएगा सुरक्षित रहेगा बाबाई